आमजन, बिल्डर और कॉलोनाइजर द्वारा लगातार संपत्ति की कलेक्टर गाइडलाइन बढ़ाने को लेकर आवेदन मिल रहे हैं। वहीं लोक संपत्ति की बिक्री भी गाइडलाइन से दुगनी कीमत पर हुई है और इसी को ध्यान में रखते हुए महानिरीक्षक पंजीयन मध्य प्रदेश ने गाइडलाइन के पुनर्निरीक्षण के आदेश दे दिए हैं। इंदौर में 3 जुलाई से 25 जुलाई के बीच आमजन से भी गाइडलाइन को लेकर सुझाव मांगे गए हैं। इसी पर देखिए ये खास खबर। प्रदेश के साथ ही इंदौर जिले में संपत्ति की कलेक्टर गाइडलाइन का पुनर्निरीक्षण किया जाएगा। इसे लेकर महानिरीक्षक पंजीयन ने आदेश जारी किए हैं। महानिरीक्षक के आदेश के बाद इंदौर कलेक्टर इलैया राजा टी ने उप जिला मूल्यांकन समितियों को निर्देश जारी किए। इस संबंध में वरिष्ठ जिला पंजीयक द्वारा उप पंजीयकों की बैठक लेकर प्रशिक्षण दिया गया। गाइडलाइन पुनर्निरीक्षण का उद्देश्य गाइडलाइन दरों को तर्क संगत और युक्ति संगत बनाना है। वरिष्ठ जिला पंजीयक दीपक कुमार शर्मा के अनुसार आम नागरिकों के लिए गाइडलाइन न्याय संगत हो, इसके प्रयास किए जाएंगे। हम आम जन से सुझाव मंगवा रहे हैं। यदि किसी क्षेत्र में गाइडलाइन बढ़ाने के सुझाव मिलते हैं तो उसका परीक्षण करने के बाद केंद्रीय मूल्यांकन समिति को प्रस्ताव भेजा जाएगा। यदि किसी क्षेत्र में गाइडलाइन कम करने के लिए भी आवेदन आते हैं तो उस पर भी विचार किया जाएगा।
अभी महानिरीक्षक पंजीयन के निर्देश पे जिन क्षेत्रों में सुधार की संभावनाएँ हैं या आम नागरिकों के कोई सुझाव प्राप्त हो रहे हैं या लोक परिसंपत्ति प्रबंधन में जो नीलामी वगैरह हुई हैं, उनको लेके यदि कोई इनपुट्स है तो गाइडलाइन का विशेष पुनरीक्षण करके प्रस्ताव भेजे जाने हैं। और इसके लिए हमने जुलाई माह में पूरी कार्रवाई हम करेंगे और अगस्त फर्स्ट वीक में हमारा प्रपोजल भेजने का प्लान है। हाँ, आम नागरिकों से मेरा मेरी प्रार्थना है कि तीन तारीख से पच्चीस जुलाई, तीन जुलाई से पच्चीस जुलाई तक हमारे सभी उप पंजीयक कार्यालयों में और सभी जिला पंजीयक कार्यालयों में वो कार्यालयीन समय में अपने सुझाव दे सकते हैं। उनको हम स्वीकार करेंगे, उन पर विचार करेंगे। अभी इस सच कोई अनुमान नहीं लगाया हमने, बट हमको जो भी आवेदन प्राप्त होंगे उन पे हम विचार करेंगे, चाहे वो नई लोकेशन जोड़ने के विषय में हो, कहीं रेट को युक्तिसंगत करने के हों, या कहीं कोई त्रुटि आ रही हो जिससे राजस्व प्रभावित हो रहा है या आम नागरिकों को कोई कठिनाई हो रही है, तो उसको हम कोशिश करेंगे कि रीएड्रेस करके ठीक करें। कोई आधार है, प्रबल आधार है इस बात का कि गाइडलाइन रेट जो है वास्तविक रेट से ज़्यादा है, कोई साक्ष्य इसके लिए हमको मिलता है तो उस पर भी हम ज़रूर विचार करेंगे।
गाइडलाइन पुनर्निरीक्षण के संबंध में आम नागरिक, पक्षकार या समूह 3 जुलाई से 25 जुलाई के बीच सभी उप पंजीयक कार्यालय, जिला पंजीयक कार्यालयों में आवेदन दे सकेंगे। वहीं 15 अगस्त से नई गाइडलाइन दरें लागू होने की संभावना है। Bureau report, MP news, Indore.